himachal pradesh में जहां बरसात थमने का नाम नहीं ले रही, वहीं पर भूस्खलन और बादल फटने की घटनाएं भी लगातार सामने आ रही हैं। आज himachal pradesh के जिला मंडी के विधानसभा सराज की ग्राम पंचायत अना के झोंट गांव में भूस्खलन के चलते एक 4 कमरों का मकान जमींदोज हो गया, जिसमें 42 वर्षीय तेज सिंह पुत्र लोहारू राम की मलबे में दबने से मौत हो गई। प्रधान ग्राम पंचायत अना ताराचंद व अन्य प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि यह घटना सुबह लगभग 9:30 बजे हुई, जब अत्यधिक बारिश के कारण भूस्खलन हो रहा था। घर के अन्य सदस्य निकल गए, जबकि ये शख्स पीछे पशुधन को निकालने के लिए घर के अंदर ही रह गया और पीछे से अचानक लैंडस्लाइड हुआ और मलबे में दबने के कारण तेज सिंह की मृत्यु हो गई। इसके साथ ही एक और घटना सामने आ रही है ग्राम पंचायत शुक्ला से, जहां पर बादल फटने की घटना सामने आ रही है, जिसमें कुकलाहा का एक स्कूल सहित कुछ मकान भूस्खलन की चपेट में आ गए हैं, जिसमें एक 20 वर्षीय नवयुवक नोक सिंह पुत्र जयचंद, जो कि घर की गौशाला में बंधी हुई भेड़ों को बाहर निकालने के लिए गया और लैंडस्लाइड की चपेट में आ गया, जिससे युवक की मौके पर ही मौत हो गई। इन दो दुखद घटनाओं से पूरा सराज क्षेत्र में शोक की लहर व्याप्त है। वहीं पर कार्यकारी एसडीएम गौहर मित्र देव ने बताया कि कुकलाहा में जहां पर एक व्यक्ति की मृत्यु हुई है, वहीं पर एक शख्स गंभीर रूप से घायल हुआ है। एनडीआरएफ की टीम वहां पर पहुंच चुकी है और बचाव कार्य जारी है। वहीं पर ग्राम पंचायत अना में भी स्थानीय लोग बचाव कार्य में जुटे हुए हैं। प्रशासनिक अधिकारी भी वहां पहुंच रहे हैं, मगर रास्ते बंद होने की वजह से कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। प्रशासन ने लोगों को आगाह किया है कि बरसात में अपने आप को सुरक्षित रखें। जहां पर लगता है कि ये क्षेत्र भूस्खलन की चपेट में आ सकता है या कहीं पर घर में दरारें पड़ी हैं तो कृपया उन घरों को खाली कर दें और सुरक्षित जगहों पर अपने आप को ले जाएं। स्थानीय लोग प्रशासन को इसकी जानकारी दें ताकि प्रशासन हर प्रकार से उनकी हर संभव मदद करे।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।